शिक्षकों के परिवार Jaiswal Coaching Center पर पावर्ड बाय शिक्षा ही प्रकाश है। साथियों, आज हम bal vikas practice set की बात करेंगे। यह practice set नंबर आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस रहेगा। इस प्रैक्टिस में नए सिलेबस एग्जाम पैटर्न के अकॉर्डिंग हम थर्टी प्रश्न करने जा रहे हैं और थर्टी प्रश्नों में पिछले ईयर में पूछे गए प्रश्नों को भी कंबाइन किया है, जो इंपॉर्टेंट है, फिर से पूछे जा सकते हैं, रिपीट हो सकते हैं। तो जिनका भी bal vikas सीडीपी, bal vikas शिक्षा शास्त्र में, चाइल्ड डेवलपमेंट एंड pedagogy में थर्टी में से थर्टी नंबर लाना या अधिकतम मार्क्स अटेंड करना है तो practice set आप सभी के लिए इंपॉर्टेंट है। साथियों, साथ ही साथ सभी प्रैक्टिस सब्जेक्ट की सभी practice set चल रही हैं, जिसका आई बटन पे प्लेलिस्ट मिल जाएगा, जो कि सभी classes, सभी practice set free of cost है। क्या आप सभी लोग तैयार हैं इन महत्वपूर्ण लेटेस्ट थर्टी क्वेश्चनों को अटेंड करने के लिए और फीडबैक करने के लिए? तो चलिए शुरुआत करते हैं। प्रथम प्रश्न आपके स्क्रीन पर दिया गया है। प्रश्न में पूछा जा रहा है कि बच्चे का माप बत्तीस से चौंतीस इंच के बीच कब होता है। ये पिछले ईयर में पूछा गया प्रश्न है। बारह माह में, पंद्रह माह में, अठारह माह में या चौबीस माह में होता है। तो बत्तीस से चौंतीस इंच, और आपको पता है बारह इंच का कितना होता है, एक फीट होता है, ठीक है, बारह इंच का। तो यहाँ पे बत्तीस इंच लगा लीजिए, बारह तीन छत्तीस, यानी तीन फुट से कम। तो बच्चे का माप अगर बत्तीस से चौंतीस इंच के बीच होता है तब वह बच्चा कितने माह का होगा? बारह में मतलब एक वर्ष, एक वर्ष तीन माह, एक वर्ष छः माह या दो वर्ष का होगा। आपके घर में आसपास में बच्चे होंगे, देखते होंगे, प्रैक्टिकल भी कर लीजिएगा। लगभग बत्तीस से चौंतीस इंच एवरेज अगर देखा जाए बीच जिनका माप होता है, औसतन लगभग दो वर्ष के होते हैं, यानी चौबीस माह। यहाँ पे आप लोगों का डी ऑप्शन जो दिया गया है वह सही हो जाए। तो I hope सभी लोग समझ गए होंगे। ये प्रीवियस में पूछा गया प्रश्न था और काफ़ी इम्पोर्टेंट प्रश्न पूछा गया था। अब आइए बात करते हैं आपके दूसरे प्रश्न की। दूसरा प्रश्न आप लोगों की स्क्रीन पर आ चुका है। यहाँ पे प्रश्न क्या पूछा जा रहा है? प्रश्न यहाँ पे पूछा जा रहा है साथियों कि निम्नलिखित में से कौन सा प्रभावी अधिगम अवरोधक नहीं है? प्रेरणा का भाव, जीवन से जोड़ना, अधिगम परिस्थितियाँ, इनमें से कोई नहीं। तो आप सभी लोग जानते समझते हैं कि ऐसा प्रभावी अधिगम का जो अवरोधक नहीं होता है वह आपको बताना। देखिए, प्रेरणा का भाव अवरोधक होता है, जीवन से ना जोड़ना ये भी हो जाएगा। तो कहीं ना कहीं जो अधिगम की परिस्थितियाँ होती, जो सीखते हैं हम उस समय जो परिस्थितियाँ होती हैं वह प्रभावी अधिगम का अवरोधक नहीं होता। परिस्थितियाँ जो है सार्थक होती हैं, क्योंकि जिस परिस्थिति में होंगे वह उस परिस्थिति में अधिगम यानी सीखना पड़ता है, तो ये आपका परिस्थिति आपका नहीं होती अवरोधक।
इसके बाद जो है अगला प्रश्न है कि आकलन उद्देश्यपूर्ण होता है अगर, देखिए कोई भी आकलन उद्देश्यपूर्ण कब होता है, जब यह छात्रों के साथ शिक्षकों के लिए फीडबैक कार्य करता हो, अगर यह केवल एक बार साल के आखिर में हो, छात्रों की उपलब्धि को पृथक करने के लिए तुलनात्मक मूल्यांकन किया जाए, या कह सकते हैं ऑप्शन नंबर डी कि यह छात्रों के बीच भय और तनाव उत्पन्न करे। तो भय और तनाव करना निगेटिव होगा, तुलनात्मक मूल्यांकन करना ये भी हो जाएगा। केवल अगर दिया गया तो केवल शब्द भी निगेटिव होता है, सभी लोग जानते हैं। तो कहीं ना कहीं आकलन का उद्देश्यपूर्ण तभी होता है जब यह छात्रों के साथ ही शिक्षकों के लिए फीडबैक का कार्य करता हो। तो फर्स्ट ऑप्शन जो दिया गया है वह बहुत ईजिली हमारा सही हो जाएगा, क्योंकि अदर ऑप्शंस जो दिए गए हैं वह निगेटिव हमें समझ में आ रहे हैं, नकारात्मक वाले ऑप्शन दिख रहे हैं। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सी शिक्षण अधिगम सामग्रियों से संबंधित एक गतिविधि सहायक सामग्री नहीं है, और नहीं वाले ज़्यादा प्रश्न पूछे जा रहे हैं, इसलिए हमें तैयारी नहीं वाले भी करना है, क्योंकि तीन प्रश्न सार्थक सही होंगे, एक ऑप्शन मतलब तीन ऑप्शन सही होंगे, एक ऑप्शन गलत होगा, वही ऑप्शन में चयन करना है। तो शिक्षण अधिगम सामग्रियों से संबंधित गतिविधि सहायक सामग्री, देखिए गतिविधि सहायक में क्षेत्र भ्रमण होगा, प्रदर्शन होगा, नाटक होगा, लेकिन ओवरहेड प्रोजेक्टर नहीं होगा। तो सभी लोगों को ध्यानपूर्वक समझना और फीडबैक करना है, प्रत्येक शिक्षक बंधु को फीडबैक करना है, सभी शिक्षक बंधुओं को ध्यानपूर्वक समझना और फीडबैक करना है। मेरे प्यारे प्यारे भाइयों की प्यारी प्यारी बहनें, गृहिणी, ब्रदर, सिस्टर, टीचर, जिनका सपना है अध्यापक अध्यापिका बनना, सभी कमेंट कीजिएगा। जायसवाल सर आप सभी का अभिनंदन स्वागत करते हैं। साथियों, कक्षा कक्ष में संप्रेषण के प्रकार कितने होते हैं? शाब्दिक अंतःक्रिया, अशाब्दिक अंतःक्रिया दोनों होते हैं, इनमें से कोई नहीं। ये संभावित प्रश्न है, ये पूछा जाता है, शाब्दिक अशाब्दिक वैसे टॉपिक से प्रश्न पूछे जाते हैं। तो कक्षा कक्ष में संप्रेषण के प्रकार पूछा जाए। देखिए कक्षा कक्ष में ये भी ध्यान देना, कक्षा कक्ष में संप्रेषण शाब्दिक अंतःक्रिया भी होता है और अशाब्दिक अंतःक्रिया दोनों प्रकार से होते हैं, इसलिए सी ऑप्शन होगा कि दोनों ए व बी दोनों प्रकार होंगे संप्रेषण के। इस पे कक्षा कक्ष में। अगला प्रश्न है जो इस पर इस प्रकार के ज़्यादातर प्रश्न पूछे गए, हर चार से पाँच प्रश्न इस प्रकार के पूछे गए हैं, जिसमें आपके ऑप्शन दिए जाते हैं, फिर कूट दिया जाता है कि कौन कौन से सही होंगे। तो परामर्श सत्र के दौरान जिन दो चीज़ों का परहेज करना चाहिए वे नैतिक बनाना, सराहना है, हंसी मजाक या तिरस्कार करना। नीचे ऑप्शन दिए गए सभी विकल्प हैं, एक दो तीन विकल्प है, एक दो विकल्प है या एक और चार विकल्प है। देखिए दोस्तों, आप सभी लोग जानते हैं ज्ञानी सर्वविख्याता लोग हैं। तो परामर्श सत्र के दौरान जिन दो चीज़ों पे परहेज करना होता है वह परहेज नैतिक बनाना और तिरस्कार करना। ये पिछले ईयर में आया हुआ प्रश्न है और पिछले ईयर में डी ऑप्शन को उन्होंने सही माना है। डी ऑप्शन यानी पहला और फोर्थ, इन दोनों परहेज करना चाहिए, ठीक है। और कहीं ना कहीं आपका जो आपके अकॉर्डिंग जो हमें लग रहा है कि आप सोचते होंगे कि परामर्श सत्र, जब परामर्श दिया जाता है तो परामर्श में तिरस्कार करना कहीं ना कहीं अगर pedagogy में नेगेटिव ये भी होता है, हंसी मजाक नेगेटिव होता है, वैसे पॉजिटिव नैतिक बनाना, सराहना करना, ये चीज़ें होती, ठीक है। तो ऑप्शन के अकॉर्डिंग देखा जाए तो यहाँ पे डी ऑप्शन सही होगा, फर्स्ट और फोर्थ वाला, क्योंकि सी ऑप्शन एक और दो दोनों चीज़ें तो हो नहीं सकती, क्योंकि सराहना अपने आप में परामर्श में सराहना दी जाती तो ये चीज़ें तो नहीं हो सकती, और एक दो तीन तीनों हंसी मजाक तो तीनों भी शामिल नहीं हो सकता। तो कहीं ना कहीं देखा जाए परामर्श के दौरान जिन दो चीज़ों पे परहेज करना चाहिए, क्योंकि ये भी हमें देना कि दो चीज़ दिया गया है तो दो चीज़ वाला ही हमें देखना है, ये भी हमें ध्यान देना है, ठीक है। अगर हम बी ऑप्शन करेंगे तो तीन चीज़ें हो जाएंगी, फिर तो तीन चीज़ों का प्रश्न ही नहीं दिया गया, ठीक है, इसलिए डी ऑप्शन ही राइट आंसर। बाकी आपके अकॉर्डिंग कोई भी ऑप्शन प्रॉब्लम आ रही है, किसी प्रश्न को नहीं समझ में आ रहा तो बेफिक्र आप लोग कमेंट कर सकते हैं, फीडबैक कर सकते हैं। अगला प्रश्न है, समूह विधियों द्वारा सीखने का उदाहरण है वाद विवाद विधि, कार्यशाला विधि, विचार गोष्ठी विधि या उपरोक्त सभी विधि। तो आप सभी लोग जानते समझते समूह विधियों द्वारा सीखने का जो उदाहरण कहलाता है वह वाद विवाद विधि भी कहलाता है, कार्यशाला भी कहलाती, विचार गोष्ठी भी कहलाती, अर्थात उपरोक्त सभी ऑप्शन सही हो जाएगा। और जिनको भी bal vikas में दिक्कत आ रही है, अभी तैयारी आपकी नहीं हो पाई, तो हमारी टॉपर नोट्स भी आ चुकी bal vikas शिक्षा शास्त्र की। ये टॉपर नोट्स आपको तैयारी की इम्प्रूवमेंट करेगी। ये टॉपर नोट्स उन सभी के लिए है जो MPTET exam को फतेह करना चाहते हैं, क्वालिफाइड करना चाहते हैं। टॉपर नोट्स प्राप्त करने के लिए आपको केवल व्हाट्सएप मैसेज करना है nine six three zero six eight nine five nine eight. इसमें आपको व्हाट्सएप मैसेज करेंगे, मैसेज जैसे करेंगे तो यहाँ पे आपको संस्था, कोचिंग संस्था की जगह से आपको रिप्लाई मिलेगा और वहाँ पे डिटेल आपको मिल जाएगी कैसे आपको इस संस्था द्वारा जो है टॉपर नोट्स प्राप्त हो सकते हैं। अगला, समायोजन के संदर्भ में निम्नलिखित में से क्या सही नहीं दिया गया है? यह संतुलन प्रदान करता है, यह समस्या का समाधान करता है, ये निरंतर चलने वाली प्रक्रिया नहीं है, समायोजन की अनुपस्थिति में व्यक्ति तनाव, संघर्ष और चिंताओं से घिरा रहता है। तो समायोजन के संदर्भ में जो हमारा सही होता है कि यह संतुलन प्रदान करता है, समस्या का समाधान करता है, समायोजन की अनुपस्थिति में व्यक्ति तनाव, संघर्ष, चिंताओं से घिरा रहता है, लेकिन ये निरंतर चलने वाली प्रक्रिया नहीं, ये गलत है। तो समायोजन हमें निरंतर करना पड़ता है, क्योंकि जब तक जीवन है हमें समायोजन करना पड़ेगा। जहां आप रहें वहां भी समायोजन करना ही पड़ता है। बिना समायोजन के ये जीवन काटना बहुत मुश्किल हो जाता है। क्योंकि देखते हैं हाँ, हमारे चार मौसम होते हैं, पेड़ पौधे, हम चार मौसम को हम परिवर्तित करते हैं, हमें सहना पड़ता है चारों मौसम के, धूप, ठंड, शरद, गर्मी, बरसात, सब कुछ सहना पड़ता है। इसी प्रकार हमें जीवन में भी कई सारी प्रक्रियाएं होती हैं, उनको सहना, देखना पड़ता है, सुनना पड़ता है। अगला, निम्न से कौन से कारण से कुछ बच्चों को शिक्षा का अवसर नहीं मिल पाता? पिछली बार पूछा गया प्रश्न था, शिक्षा के पृथक्करण की प्रथा, स्कूल जाने की उम्र, स्कूल ना जा पाना, सही कोड क्या होगा? देखिए आप सभी लोग जानते हैं, ज्ञानी सर्व व्याख्याता लोग हैं, कि इनमें से जो कारण कुछ बच्चों को शिक्षा का अवसर नहीं मिल पाता उसमें शिक्षा में पृथक्करण की प्रथा भी है और इसके साथ स्कूल जाने के उनमें स्कूल ना जा पाना भी, दोनों चीज़ें आपके, यानी कहीं ना कहीं व्यापम ने इसको सी ऑप्शन को सही माना कि दोनों होना चाहिए। दोनों चीज़ें हैं जो बच्चों को शिक्षा से दूर कर देती हैं। अगला प्रश्न है, ब्रोफेन ब्रेनर के जैव पारिस्थितिकी मॉडल के अनुसार बच्चे के माता पिता उसके भाई बहन आदि किसके उदाहरण होंगे? सूक्ष्म तंत्र के, बाह्य तंत्र के, बृहद तंत्र के, सामान्य तंत्र के। देखिए ब्रोफेन ब्रेनर के जैव पारिस्थितिकी का एक मॉडल है, मॉडल उन्होंने प्रस्तुत किया। उस मॉडल में माता पिता उसके भाई बहन जो उदाहरण हो गया वह सूक्ष्म तंत्र के होंगे, तो उनका रिलेशन जो है सूक्ष्म होता है, क्योंकि माता पिता उसके भाई बहन कहीं ना कहीं ब्लड जो है, अनुवांशिकता जो है एक ही फैमिली का, एक ही परिवार का है, तो कहीं ना कहीं वह सूक्ष्म तंत्र का यह एग्जाम्पल हो जाएगा। किसके अकॉर्डिंग? ब्रोफेन ब्रेनर के जैव पारिस्थितिकी मॉडल के अनुसार। अगला प्रश्न है, प्रशिक्षण एवं अनुभव के द्वारा व्यवहार में होने वाले परिवर्तन को अधिगम कहते हैं, यह कथन किसने कहा? गेट्स, कॉल्विन, सी स्किनर या प्रेसी ने कहा। तो आप सभी लोग जानते हैं प्रशिक्षण और अनुभव के द्वारा व्यवहार में होने वाले परिवर्तन को अधिगम कहते हैं, यह गेट्स का कथन है, गेट्स व अन्य का कथन है, ठीक है। और मार्गन और गिलीलैंड के अनुसार उन्होंने कहा है कि सीखना अनुभव के परिणाम स्वरूप प्राणी के व्यवहार में परिवर्तन है जो प्राणी द्वारा कुछ समय के लिए धारण किया जाता है। ये पिछले ईयर MPTET में आपके आया हुआ प्रश्न है, तो मार्गन एंड गिलीलैंड का इसलिए हमने इसको भी कंबाइन किया है, परिभाषा आपसे शेयर की है, क्योंकि फिर भी रिपीट हो सकता है तो आपके नॉलेज में होना चाहिए। अगला प्रश्न है कि कोई भी बालक सीखना शुरू करता है, जब कोई बालक होता है तो सीखना कब शुरू करता है? जब उसे विद्यालय में प्रवेश दिलाया जाता है, जब वह बोलना शुरू करता है, जब वह घर से निकलता है या अपने जन्म से। तो कोई भी बालक सीखना शुरू करता है अपने जन्म से ही सीखना शुरू कर देता है, क्योंकि जब बच्चा इस धरती पर प्रवेश करता है तो वह सीखना शुरू कर देता है वहीं से। अगला प्रश्न है साथियों की परिपक्वता का दूसरा नाम क्या है? अनुभव है, क्षमता के विकास है, शारीरिक विकास है या कौशल विकास है? तो मेरे प्यारे मित्रों, शिक्षक बंधु, आप सभी लोग जानते हैं, ज्ञानी सर्वविख्याता लोग हैं कि परिपक्वता का दूसरा नाम ही क्या होता है? क्षमता के विकास। B option is the right answer. कई लोग कौशल में कर देते हैं, कई लोग अनुभव कहते हैं, लेकिन परिपक्वता यानी क्षमता, आप कहते हैं ना उसके अंदर परिपक्वता आ चुकी, मतलब उसके अंदर क्षमता आ चुकी। कितनी परिपक्वता है, कितनी क्षमता है, परिपक्वता कितनी परिपक्वता उस पर आ चुकी, कितनी क्षमता उस पर आ चुकी, अब आप समझ गए होंगे। अगला, मनोविज्ञान ने शिक्षा को क्या बना दिया? पाठचर्या केंद्रित, शिक्षक केंद्रित, बाल केंद्रित, विषय केंद्रित। और आपको पता है कि बाल केंद्रित या बालक केंद्रित टॉपिक से इस रिलेटेड एक प्रश्न पूछा ही जाता है, तो मनोविज्ञान ने शिक्षा को बाल केंद्रित बना दिया। या मनोविज्ञान से पूछा जाए किसी भी, उसका आंसर बाल केंद्रित होगा, एग्जाम में एक प्रश्न आएगा, ध्यान रखिएगा।
अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा रायबर्न के अनुसार शिक्षा के तीन संबंधों में सम्मिलित नहीं है? बच्चे और शिक्षक में संबंध, बच्चे और समाज में संबंध, शिक्षक और विषय में संबंध, विषय और बच्चे में संबंध। तो आप सभी लोग ज्ञानी सर्वव्याख्याता लोग हैं, भावी अध्यापक अध्यापिकाएं हैं, शिक्षक हैं, आप जानते हैं बच्चे और शिक्षक में संबंध होगा, बच्चे और समाज में संबंध होगा, विषय और बच्चे में संबंध होगा, लेकिन शिक्षक और विषय में संबंध, यह रायबर्न के अनुसार शिक्षा के तीन संबंधों में आपका सम्मिलित नहीं है। अगला प्रश्न है जो प्रीवियस ईयर में पूछा गया प्रश्न था, क्या प्रश्न पूछा गया है सभी लोग ध्यानपूर्वक समझिएगा और फीडबैक कीजिएगा कि बुद्धिलब्ध प्राप्तांकों का यदि एक आवृत्ति वितरण वक्र बनाया जाए तो यह लगभग एक घंटाकार वक्र के सदस्य होता है। तो ठीक है, इस वक्र को क्या कहा जाएगा? बुद्धिलब्ध प्राप्तांकों का यदि एक आवृत्त वितरण वक्र बनाया जाए तो यह लगभग एक घंटाकार वक्र को सदस्य बना लेता है। ठीक है, हाँ, तो आपके ऑप्शन है सरल वक्र, बंद वक्र, समान वक्र या बीजी वक्र। सभी लोग बताइए। तो बुद्धिलब्ध प्राप्तांकों का यदि एक आवर्ती वितरण वक्र बनाया जाए तो यह लगभग एक घंटाकार वक्र सदस्य होता है। इस वक्र को क्या कहा जाता है? इस वक्र को ही सामान्य वक्र कहते हैं। ये पिछले ईयर में पूछा गया प्रश्न, और वक्रों से भी प्रश्न पूछ लिया जाता है कभी-कभी। ठीक है, अगला प्रश्न देखिएगा, निम्नलिखित में से कौन से किशोरावस्था का लक्षण नहीं है? किशोरावस्था, बाल्यावस्था, ये ऐसे टॉपिक है जहाँ से चार से प्र-, पाँच प्रश्न पूछे ही जाते हैं, और किस प्रकार के प्रश्न पूछे ही जाते हैं, क्या नहीं है, ये आपको थोड़ा सोचना पड़ता है। तो किशोरावस्था का क्या लक्षण नहीं होगा? शारीरिक परिवर्तन किशोरावस्था में होता है। व्यवहार में स्थिरता, तो व्यवहार में स्थिरता नहीं होती, क्योंकि भूलने भटकने की अवस्था आपने पढ़ा होगा, तो फिर स्थिरता कैसे आ सकती है? अस्थिरता की समस्या, हाँ ये होती है, संवेगात्मक समस्या ये, ये किशोरावस्था के लक्षण है। लेकिन व्यवहार में स्थिरता आ जाना है किशोरावस्था का लक्षण नहीं, इसलिए according to question B option is the right answer. क्योंकि आप लोग जानते हैं किशोरावस्था में बच्चों के हड्डियों में दृढ़ता आती है, भूख काफ़ी लगती है, कामुकता की अनुभूति बालक के तेरह वर्ष से होने लगती है, और इसका कारण इसके शरीर में स्थित जो ग्रंथियां होती हैं उसका स्राव होने लगता है। तो तेरह से चौदह वर्षों में कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत जो है लक्षण आ जाता है, इसीलिए जो, अ, किशोरावस्था को भूलने भटकने की अवस्था कहा गया है। अगला प्रश्न है, संरचनात्मक दृष्टिकोण के अनुसार अधिगम कैसा होता है? एक निष्क्रिय और व्यक्तिपरक प्रक्रिया है, जानकारी के अर्जन की प्रक्रिया है, अनुभव के परिणाम के रूप में व्यवहार में एक परिवर्तन होने की प्रक्रिया है, या एक सक्रिय और सामाजिक प्रक्रिया है। तो आप सभी लोग जानते समझते हैं कि संरचनात्मक दृष्टिकोण के अनुसार अधिगम जो होता है वह एक सक्रिय और सामाजिक प्रक्रिया होता है। D option is the right answer.
अगला प्रश्न जो प्रीवियस ईयर में पूछा गया प्रश्न था, निम्नलिखित में से कौन एक बच्चे के बही तंत्र के अंतर्गत आता हो? माता पिता, शिक्षक, मित्र, माता पिता के कार्यस्थल। देखिए बच्चे के जो बही तंत्र आता हो तो माता पिता तो आंतरिक हो जाते हैं, ठीक है। तो बही तंत्र के अंतर्गत जो आता है माता पिता के कार्यस्थल, जहाँ माता पिता कार्य कर रहे हों वह एक बच्चे के लिए बहिर्तंत्र हो जाएगा, ठीक है, बाहर का तंत्र कहला जाएगा। इसलिए डी ऑप्शन व्यापम ने सही माना है, ठीक है। जीन पियाजे जी की संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत की कौन सी अवधारणा संबंधित नहीं है? सभी लोगों को कमेंट करके बताना, फीडबैक करके बताना। तो जीन पियाजे जी की संज्ञानात्मक विकास, आपको पता है कि जीन पियाजे जी से संबंधित प्रश्न तो पूछा ही जाता है। तो जीन पियाजे जी के संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत के अनुसार जो अवधारणा संबंधित नहीं है, स्कीमा, आत्मसातकरण, अधिग्रहण, व्यवस्थापन। तो जीन पियाजे जी के संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत जो वह अवधारणा जो संबंधित है, स्कीमा संबंधित है, अधिग्रहण है और व्यवस्थापन है, लेकिन आत्मसातकरण ये जीन पियाजे जी के संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत से संबंधित नहीं, ठीक है। सभी लोग समझ गए। आइए बात करते हैं अगले प्रश्न, ठीक है। अगला प्रश्न यहाँ पे दिया गया साथियों, बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, संभाव्य प्रश्न है, इस प्रकार के अक्सर एग्जाम में पूछे जाते हैं कि राघव एक झाड़ू पर इस तरह से चढ़ने का विनय करता है मानो वह किसी घोड़े पर सवारी कर रहा हो, उसकी ये क्षमता क्या कहलाती है। अक्सर आपने घरों में देखा होगा कि दोनों टांगों के बीच बच्चे झाड़ू को ले लेते हैं और चलने लगते हैं और बोलते हैं चल चल घोड़े मेरे टिप टिप, ठीक है, एक खेल भावना से बच्चे ऐसे करते हैं। तो ऐसा करना राघव का उसकी क्षमता सांकेतिक प्रस्तुतिकरण होगी, संरक्षण होगा, आत्मकेंद्रीवाद होगा या क्रमबद्धता होगी। तो राघव एक झाड़ू पर इस तरह से चढ़ने का अभिनय कर रहा है मानो वह किसी घोड़े की सवारी कर रहा हो, तो यह जो क्षमता कहलाती है सांकेतिक प्रस्तुतिकरण होता है, संकेत के माध्यम से बता रहा है, क्योंकि ये रियलिटी में तो हो नहीं रहा है ऐसी चीज़ें, ठीक है। आइए बात करेंगे अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न बहुत ही दमदार प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा अमूर्त स्थायी भाव, आदर, निवास स्थान, पशु या क्रोध। तो मेरे प्यारे मित्रों, शिक्षक बंधु, आप सभी लोग जानते हैं अमूर्त स्थायी भाव पूछा जा रहा था, अमूर्त इनमें से आदर हो जाए, आदर क्या होगा, अमूर्त स्थायी भाव कहलाए हो जाएंगे। अगला प्रश्न है, पियाजे जी के अनुसार नैतिक विकास की अवस्थाएं क्या इंगित करती हैं? संक्रमण अवस्था, संकल्पना अधिगम अवस्था, रचनात्मक अवस्था या आत्मकेंद्रित अवस्था। नीचे आपके कोड वर्ड दिया रहेगा, आपके दिए रहेंगे। तो पियाजे जी के अनुसार नैतिक विकास की अवस्थाएं क्या इंगित करती हैं? संक्रमण अवस्था और आत्मकेंद्रित अवस्था, यानी वन और फोर्थ।
थर्ड वाला ऑप्शन जो दिया गया वह आपका ऑलरेडी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न बहुत ही प्यारा सा प्रश्न है कि मूल्यांकन उद्देश्यपूर्ण होता है। मूल्यांकन उद्देश्यपूर्ण कब होता है? यदि छात्रों ने अच्छे अंक हासिल किए हैं, परीक्षा में प्रश्न संतुलित है, छात्रों और शिक्षकों के लिए एक प्रतिक्रिया के रूप में कार्य है, या दिए गए सभी विकल्प। तो मूल्यांकन उद्देश्यपूर्ण का होता है कब होता है? यदि छात्रों और शिक्षकों के लिए एक प्रक्रिया के रूप में कार्य हो। थर्ड ऑप्शन इधर राइट आंसर। अगला ऑप्शन, इनमें से कौन सी अवधि एज ऑफ प्यूबर्टी कहलाती है? छः से नौ, दस से बारह, तेरह से सोलह, सत्रह से उन्नीस। जी हाँ, एज ऑफ प्यूबर्टी ये सभी लोग शब्द जानते होंगे। यौना आरंभ कहते हैं जिसे, यौन का आरंभ होना, ठीक है। तो यौन का आरंभ होना सबसे जानते हैं, जिसमें सबसे बच्चे भटकने की अवस्था जिसे बोला जाता है। यही अवस्था जहाँ लड़के और लड़कियाँ भटकते हैं, क्योंकि इसमें क्या परिवर्तन होता है सभी लोग बताइए। आपके शरीर काफ़ी सारे परिवर्तन होते हैं, विकास होता है आपके शरीर का, बच्चों के शरीर का विकास होता है, इसलिए भटकने की अवस्था कहलाती है। और बच्चे अक्सर बीस वर्ष तक ही भटकते हैं, बीस वर्ष के बाद फिर बच्चे में समझ आ जाती है ये कुछ नहीं है, पढ़ाई करो, सफलता प्राप्त करो, इसके बाद तो सब कुछ पॉसिबल है, ठीक है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन शिक्षण में शिक्षण अधिगम सामग्री की उपादेयता से संबंधित नहीं है? याद रखिएगा, प्रत्यक्ष अनुभव का अच्छा विकल्प, शिक्षण के मूल्यांकन की प्रक्रिया में सहायक, विषय वस्तु स्पष्टता, कक्षा कक्ष वातावरण को जीवंत एवं सक्रिय बनाना। तो साथियों, जो कथन हमारा शिक्षण अधिगम प्रक्रिया की उपादेयता से संबंधित है वह प्रत्यक्ष अनुभव का अच्छा विकल्प होगा, विषय वस्तु की स्पष्टता होगी और कक्षा कक्ष वातावरण को जीवंत और सक्रिय बनाना होगा। लेकिन विषय वस्तु की स्पष्टता ये आपका बिल्कुल भी होगा, लेकिन शिक्षण की मूल्यांकन की प्रक्रिया में सहायक, ये आपके शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में उपादेयता से नहीं होगा, ठीक है। चलिए सभी लोग समझ गए, आइए बात करते हैं अगले प्रश्न। अगला प्रश्न है, शिक्षक प्रभावी अनुदेशन प्रदान करने हेतु जिन स्रोतों का प्रयोग करता है उन्हें कहते हैं शिक्षण सामग्री, द्वितीयक स्रोत, प्राथमिक स्रोत, शिक्षण तकनीकी। तो आप सभी लोग शिक्षक बंधु हैं, तो शिक्षक प्रभावी अनुदेशन प्रदान करने हेतु जिन स्रोतों का प्रयोग करता है उनको ही शिक्षण सामग्री बोला जाता है, क्योंकि आप किन स्रोतों का प्रयोग करेंगे, जो स्रोत प्रयोग होंगे उसको ही शिक्षण सामग्री बोला जाएगा, क्योंकि आप प्रयोग कर रहे हैं कहीं ना कहीं पढ़ाने के लिए प्रयोग करेंगे, उसको ही शिक्षण सामग्री बोला जाता है। आइए बात करते हैं अगले प्रश्न की। प्रगतिशील शिक्षा शिक्षण अधिगम प्रक्रिया केंद्र में किसे स्थान देती है? विद्यार्थी, अध्यापक, अभिभावक या परीक्षाएँ? सभी लोग बताइएगा। देखिए प्रगतिशील शिक्षा की बात की जा रही है यहाँ पे, तो प्रगतिशील शिक्षा शिक्षण अधिगम प्रक्रिया के केंद्र में स्थान देती है, वह हमारा कहलाता है विद्यार्थी, स्टूडेंट्स। आपने कई चीज़ों में पढ़ा होगा स्टूडेंट पावर, तो प्रगतिशील शिक्षा में बालक बालिकाएं बालक केंद्रित, शिक्षार्थी केंद्रित होती है और केंद्र में क्या होता है? बालक, इसलिए बालक केंद्रित। एक माध्यमिक कक्षा कक्ष में विद्यार्थियों को सबसे ज़्यादा अभिप्रेरित करने वाले अर्थपूर्ण शैक्षिक कार्य वह होते हैं जो बिल्कुल चुनौतीपूर्ण नहीं होते, मध्यम चुनौती चुनौतियां प्रस्तुत करते हैं, बेहद चुनौतीपूर्ण होते हैं या पुनरावृत्ति या उबाऊ होते हैं। तो एक प्राथमिक कक्षा कक्ष में विद्यार्थी को सबसे ज़्यादा प्रेरित करने वाले अर्थपूर्ण शैक्षिक कार्य वे होते हैं जो मध्यम चुनौतियां प्रस्तुत करते हैं। क्या है? मध्यम चुनौतियां। क्यों? क्योंकि यदि बच्चों के शिक्षण प्रक्रिया के दौरान छोटी छोटी चुनौतियां जो चैलेंज अगर आते हैं तो वे बच्चे कार्य करने के लिए प्रेरित होते हैं, मोटिवेट होते रहते हैं और आनंदपूर्वक करते हैं। अब अचानक आपको टफ कोई चीज़ दे दिया जाएगा, बच्चों को थोड़ा वो डरेंगे कि ये बहुत कठिन है, अरे भैया बहुत कठिन पेपर आ रहा है, पापा मम्मी बहुत कठिन पेपर आता है, लेकिन थोड़ा सा कठिन दे जो आधा जाने और आधा ना जाने तो बच्चे इंटरेस्ट होगा, अरे ये तो मैंने पढ़ा है लेकिन आगे क्या होता है, वो सोचेगा बच्चा, फिर अपने अनुसार वो उसको लिखेगा, पढ़ेगा, समझेगा। ये चीज़ बेनिफिट होती है। अगला, सामाजिक और रचनावादी परिवेश के द्वारा परिलक्षित होता है। बैठने की स्थिर व्याख्या और मानकीकृत पाठचर्या, अध्यापक केंद्रित शिक्षण शास्त्रीय प्रविधियाँ, कंठस्थीकरण बल, विद्यार्थी केंद्रित शिक्षण शास्त्रीय प्रविधियाँ, ज्ञान सृजन हेतु अनुकूलन परिवेश, या कह सकते हैं कि सांस्कृतिक रूप से अप्रासंगिक पाठचर्या, परीक्षा केंद्रित और शिक्षण शास्त्रीय प्रविधि। तो सामाजिक और रचनावादी परिवेश के द्वारा जो परिलक्षित होता है वह विद्यार्थी केंद्रित शिक्षण शास्त्रीय प्रविधियाँ, ज्ञान सृजन और अनुकूलन परिवेश होता है। अनुकूल परिवेश ये एक पॉजिटिव है, क्योंकि कंठस्थीकरण सभी लोग जानते हैं निगेटिव हो जाएगा। बैठने की स्थिर में व्याख्या ये भी निगेटिव हो जाएगा। अप्रासंगिक दिया गया है ये भी निगेटिव हो जाएगा। ठीक है, तो पॉजिटिव समझना है। इसलिए सामाजिक और रचनावादी परिवेश के द्वारा जब परिलक्षित होगा वह क्या होगा? विद्यार्थियों विद्यार्थी केंद्रित शिक्षण शास्त्रीय प्रविधियाँ, ज्ञान सृजन हेतु अनुकूल परिवेश। C option is the right answer. तो I hope सभी लोग अच्छे तरीके से समझ पाए होंगे। और ये थर्टी क्वेश्चन में आप लोगों ने कितना स्कोर प्राप्त किया ये भी आप लोगों को कमेंट करके फीडबैक करके बताना है। और जिनका भी स्कोर अगर ट्वेंटी फाइव प्लस आ रहा है तो वाकई में आपकी बेस्ट प्रिपरेशन चल रही है। और कहीं ना कहीं अगर कम स्कोर है तो आप सभी classes ज्वाइन कीजिए, हो सके हमारी टॉपर नोट्स भी आप मंगवा लीजिए। टॉपर नोट्स आपको प्राप्त हो जाएगा पीडीएफ में। और ये टॉपर नोट्स प्राप्त करने के लिए केवल आपको व्हाट्सएप करना है nine six three zero six eight nine five nine eight, छियानवे तीस अड़सठ पंचानवे अंठानवे। इस पर वाट केवल व्हाट्सएप करेंगे, कॉलिंग मत कीजिएगा। देखिए व्हाट्सएप करेंगे पूरा डिटेल मिल जाएगा। धन्यवाद सभी का, जय हिंद, वंदे मातरम।